दोस्तो रिजेंटली वावे ने अपना एक नया फोन लांच किया है वावे P30 Pro जिसमें वावे ने एक पैरिस्कोप कैमेरा का यूज किया है जो कि आमारे फोन में जो नौर्मल कैमेरा होते हैं उनसे तोड़ा सा डिफरेंट होता है तो आज के वीडियो में मैं आपको यही ब तो दूस्तो अगर आपने नोटिस क्या हो तो जो बागी फोन होते हैं उनसे में आपको डिवल कैमेरा स्ट्रिपल कैमेरा स्क्वाड कैमेरा तक भी दिखते हैं फोन में और क्या होता है कि उसमें से कोई एक कैमेरा कुछ-कुछ फोन में एक टेली फोटो लेंज होता है मतल नर्मली अगर वो तो हम सब फोन में जूम कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास secondary camera है और उसमें अगर आप optical zoom का option है तो क्या होगा कि आप जूम तो कर पाऊगे लेकिन कोई quality का लॉस आपको देखने को नहीं मिलेगा वरना नॉर्मली हमारे जो बाकी फोन होते हैं जिसमें वो बदाता हूं तो आप मानलो कि यह जो डायरी है वो आपका फोन है मतलब एक्चुल में हमारा फोन इतना बड़ा तो नहीं होता लेकिन अभी के लिए अपका फोन है ताकि में अपको अच्छे से समझा पाऊं और उसके उपर यह जो एक छोटा सा आपको स्क्वार दिख रह होता है। और यहां पर ऐसे शिर्फ एक लेंस नहीं यहां पर 5,6,7,7olesome अलगने लेंस होता है। सबस्ब्लेंस होता है। इसके लेंस एक की उपर एक ऐसे प्लेस के उपर प्लेस किया आपके पास एक limit होती है जिसके आगे आप नहीं जा सकते क्यूंकि जो camera का unit है वो बहुत ही पतला है और अगर आप नहीं जानते हैं यह sensor और यह lens और वो सब क्या है तो उसके उपर मैं अल्रेडी एक detailed video बना चुका हूं जिसकी link आपको description में मिल जाएगी या फिर आप यहां पे click करके भी वो वाले वीडियो देख सकते हो वीडियो का नाम है what's inside your camera उसमें मैं आपको यही बताया था कि यह camera के अंदर क्या क्या चीज़े होती है तो अगर आपको detail में जाना है कि यह सब चीज़े क्या है तो आप व यहां पर हमने ऐसे 3 लेंश लगाया है तो इसलिए हमारे पास लेंश लगाने के लिए बहुत ही ज्यादा जगह है मतलब यहां पर जो sensor था तो यहां पर एक दो तीन चार ऐसे लेंश लगा सकते हो क्योंकि हमारे पास यहां ज्यादा जगह है मतलब नॉर्मली अगर आप इ लेंस की placement होती है उससे अगर थोड़ी सी उसको change करते हो मतलब दो लेंस के बीच का distance बढ़ा देते हो या कम कर देते हो या फिर जो लेंस की ठीकने से focal length उसको ज्यादा यह कम कर देते हो तो इसका फाइदा यह होता है कि आपको अलग field of view मिलता है मतलब यह तो आपको एक दम बहुत ही ultra wide camera मिल जाएगा या फिर आपको एक telephoto lens मिल जाएगा जिसे कि आप zoom in कर पहोगे अब यह depend करता है कि आपने कैस से उसकी placement को change किया है तो अगर यहाँ पर हमारे पास इतनी सारी जगह है तो हम ज्यादा आगे पीछे कर पाएंगे lens को तो इसी वदे से हम यहाँ प sensor है उसको यहाँ पे place किया है और जो lens से उसको उसके आगे 1-2-3 ऐसे यहाँ पे lens को place किया है और इसका एक और फाइदा यह होता है कि अगर आपने कोई DSLR camera में देखा होगा तो इसमें में जब आप zoom in या zoom out करते हो तो जो lens से वो आगे पीछे होता है तो इससे अब जो आपकोड होता है hate normal camera में छे यहां पर लगा होता है और जो lens से वह नौरमल BUT के मा मेरा में यहीं पर आपकोड़े होता है और यहां पर यहां पर एक चोटा सा प्रिजिम भी होता है मतलब चोटा मिरर भी होता है एक periscope camera में जो कि जो light यहाँ से आती है मतलब camera में उसको turn करके वो ऐसे cross में कर देता है जिससे कि वो हमारे sensor पर यहाँ पर पढ़े तो यह एक difference होता है एक normal camera और periscope camera में और इसका advantage यही है कि आप इसमें ज्यादा zoom in कर पाते हो क्योंकि आपके पास यहाँ पे ज्यादा जग hybrid zoom मिलती है और hybrid zoom में क्या होता है कि वो optical zoom ही होती है लेकिन बाद में उसको crop किया जाता है और ऐसी बहुत सारी photos ली जाती है जिसको combine करके आपके लिए एक photo तयार की जाती है जिसमें quality कम होती है लेकिन ज्यादा नहीं होती थोड़ी सही कम होती है और बाद में 50x तक की yes 50x तक की आपको digital zoom मिलती है और इसका मतलब यह है कि यहाँ पे कोई optical या कुछ ऐसा नहीं है यहाँ पर नॉर्मल यह आपका phone जो है वो normal photo ही खिचेगा 5x पे और फिर उसको crop कर देगा 50x तक तो इसमें definitely जो quality है वो बहुत ही जादा कम हो जाती है as compared to optical या hybrid zoom लेकिन 50x तक की zoom हो और आखिर इसके फाइद है और बस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको जल्दी से लाइक कर दो शेयर कर दो सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को और अब आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको यह कैसा लगा मत सबको मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई